ज्योति जला निज प्राण की। भारत के विभाजन की विभीषिका में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के लाखों कार्यकर्ताओं ने अपने प्राणों की आहूति देकर हिंदुओं और राष्ट्र के गौरव को बचाने का काम किया था। ज्योति जला निज प्राण की इस पुस्तक में ऐसे ही स्वयंसेवकों की गौरवगाथा संकलित है, जिनके त्याग, राष्ट्र प्रेम, साहस एवं समर्पण की मिसाल दुनिया में कहीं नहीं मिलती। पत्रकारिता के महर्षि एवं संघ के प्रखर विचारक माणिकचन्द्र वाजपेयी एवं अखिल भारतीय साहित्य परिषद के राष्ट्रीय संगठन मंत्री रहे श्रीधर पराडकर ने इस महत्वपूर्ण पुस्तक का संकलन किया है। ज्योति जला निज प्राण की पुस्तक में कुल चौदह अध्याय हैं। सभी अध्यायों का विस्तार देने के लिए विविध शीर्षकों के साथ घटनाक्रम का सजीव विवरण प्रस्तुत किया गया है। पुस्तक के पहले अध्याय में तीन चित्र तीन दृश्य शीर्षक में घटनाक्रम का उल्लेख है। अध्याय दो में सबकी जबान पर एक ही नाम, अध्याय तीन में पंजाब, अध्याय चार में पश्चिम पंजाब, अध्याय पांच में जम्मू कश्मीर, अध्याय छह में पूर्वी पंजाब, अध्याय सात में दिल्ली, अध्याय आठ में राजस्थान, अध्याय नौ में सिंध, अध्याय दस में बंगाल, अध्याय ग्यारह में बिहार, अध्याय बारह में समाधान एक आरोप का, अध्याय तेरह में संघ गर्व कर सकता है अपनी उस भूमिका पर एवं अंतिम चौदहवें अध्याय में संदेश व संकेत शीर्षक में भारत के बंटवारे की सच्ची तस्वीर प्रस्तुत की गई है। ज्योति जला निज प्राण की पुस्तक भारत के विभाजन की ऐसी कहानी है जिसे पढ़कर एक एक घटना आंखों के सामने किसी चलचित्र की तरह दिखाई देने लगती है। पुस्तक में संघ के स्वयंसेवकों की निष्ठा और साहस का अपूरणीय वर्णन है। बंटवारे के समय लाहौर में संघ की स्थिति बहुत मजबूत थी। लाहौर का डीएवी और सनातन धर्म कॉलेज के होस्टल संघ के स्वयंसेवकों के गढ़ थे। वहां के स्वयंसेवक हर खतरा उठाने को तत्पर रहते थे। जिन मोहल्लों में हिंदू घबराए और भयभीत रहते थे, वहां जाकर साहसी स्वयंसेवक उनका साहस बढ़ाते और उनकी रक्षा के उपाय करते थे। पुस्तक में 6 अगस्त 1947 की एक महत्वपूर्ण घटना का उल्लेख किया गया है। मोंटगोमरी रोड पर डॉक्टर गोकुलचंद नारंग की कोठी में डॉक्टर राजेंद्र कटारिया और प्रेम कटारिया फंसे हुए थे। संघ के एक कार्यकर्ता चुन्नीलाल तुरंत मुसलमानी वेश बनाकर छह लोगों को साथ लिया और जीप में सवार होकर चल पड़े। रास्ते में गोल डाकखाने के पास पुलिस ने उनकी जीप को रोक लिया और पूछा, कहां जा रहे हो? चुन्नीलाल जी ने जवाब दिया, किला गुजर सिंह। पुलिस वालों ने उन्हें मुस्लिम लीग का कार्यकर्ता समझा और जाने दिया, मगर रास्ते में फिर पुलिस ने उन्हें रोक लिया। वहां पुलिस वालों को एक कार्यकर्ता तिलक राज के तहमत के नीचे जनेऊ में बंधी चाबी दिखाई दे गई। पुलिस सबको थाने में ले गई, जहां थानेदार के सामने चुन्नीलाल जी ने कहा कि साहब, हम लोग बच्चों के लिए दूध लेने निकले थे। मुसलमानी वेश इसलिए बनाया था कि रास्ते में कोई मुस्लिम उन्हें न रोके। थानेदार ने उन्हें पिछले दरवाजे से बाहर निकाल दिया, जिसके बाद सभी डॉक्टर नारंग की कोठी में पहुंचे और वहां से दोनों डॉक्टरों को सुरक्षित लेकर शिविर में आ गए। पुस्तक में संघ के निष्ठावान भाइयों की अमर कथा का वर्णन किया गया है। 17 अगस्त 1947 के दिन झंग ज़िले में मुस्लिम लीग की खूंखार भीड़ सैयद हुसैन और सैयद आबिद के नेतृत्व में निर्देश हिंदुओं पर टूट पड़ी। भीड़ के समक्ष किशन चंद नागर और बालकृष्ण नागर नाम के दो भाइयों ने हाथ में तलवार लेकर मोर्चा संभाला। दोनों भाई चट्टान की तरह भीड़ के सामने डटे रहे ताकि नूर शाह गेट, बिठारा मोहल्ला, गुलाब मोहल्ला और राम स्नेही गोसाई मोहल्ला के हिंदू अपने परिवार के साथ सुरक्षित स्थान पर पहुँच जाएँ। दोनों भाइयों ने हज़ारों बहन बेटियों की असमत को लूटने से बचाया और तब तक लीग के लोगों का मुकाबला करते रहे जब तक वहाँ से सभी हिंदू सुरक्षित नहीं निकल गए। दोनों भाइयों की शहादत ने एक बड़ी हिंदू आबादी को तबाही और बर्बरता से बचा लिया। पुस्तक के पश्चिम पंजाब अध्याय में झेलम ज़िले में मुस्लिमों द्वारा किए गए अत्याचार और कत्लेआम का उल्लेख किया गया है। विभाजन में लाखों हिंदुओं ने जिस तरह की अत्याचार और बर्बरता को झेला, उसकी दुनिया भर में अनन्य मिसाल मिलना मुश्किल है। पश्चिम पंजाब में कारोबार करने वाले करोड़पति हिंदू परिवार अपना सब कुछ गंवाकर भारत की तरफ़ आने को मजबूर हो गए। इन लोगों ने अपनी आँखों के सामने कत्लेआम, लूटपाट, आगजनी और लीगी कार्यकर्ताओं की दानव शैली को देखा था। पुस्तक में इस बात का बहुत मार्मिक वर्णन है कि चंद दिनों में ही करोड़पति परिवार शरणार्थियों के वेश में भारत आए। ऐसे लोगों को संघ के कार्यकर्ताओं ने दिल खोलकर मदद देने का काम किया। स्वयंसेवकों ने शरणार्थी शिविरों में पहुंचकर लोगों की सेवा शुरू की और उन्हें सरकारी सहायता दिलाने का काम शुरू किया। पुस्तक में कई स्थानों पर लिखा है कि लीगी कार्यकर्ताओं की हिंदुओं के प्रति घृणा चरम पर थी। मियांवाली शहर में पचहत्तर फ़ीसदी हिंदू आबादी थी। सभी हिंदू बड़े बड़े कारोबारी और व्यापारी थे। 1944 से ही वहाँ संघ की शाखाएँ लग रही थी। संपन्न हिंदू पैसे वाले थे और अधिकांश के पास लाइसेंसी हथियार थे। बंटवारे के बाद वहाँ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के छात्रों को मुस्लिम लीग द्वारा भेजा गया। इन छात्रों ने मियांवाली में घूम घूम कर मुसलमानों को भड़काने का काम किया। मुसलमानों ने वहाँ के मुस्लिम डिप्टी कमिश्नर से कहा, हिंदुओं के हथियार जमा करा लो ताकि हम लोग लूटपाट शुरू कर सकें। मुस्लिम डिप्टी कमिश्नर ने 15 सितंबर तक सभी लाइसेंसी हथियार जमा करा लिए। इसके बाद वहाँ हिंसा का दौर शुरू हो गया। मगर संघ के स्वयंसेवकों ने आगे बढ़कर लोगों को शिविरों में भेजा, जहाँ से सभी लोग सेना के संरक्षण में भारत आए। 15 अगस्त के बाद हिंदुओं के पाकिस्तान के इलाके में रहना दूभर हो गया था। लाहौर, पेशावर, रावलपिंडी, एबटाबाद, झेलम, रहीम खान, मुजफ्फराबाद, गुजरांवाला, सियालकोट, वजीराबाद और मियांवाली इलाकों में लाखों हिंदुओं का कत्लेआम हुआ। मुस्लिम अधिकारियों ने खुलकर लीग के लोगों का साथ दिया। जो रेलगाड़ियाँ भारतीय सेना के संरक्षण में भारत की तरफ़ रवाना हुई, उनमें शरणार्थियों की भारी भीड़ थी, जो पशुओं की भांति ट्रेन में ठूस ठूस कर बैठे थे।
भारतीय सेना के संरक्षण में भारत की तरफ आने वाली ट्रेनों को छेड़ने की हिम्मत लीग के लोगों में नहीं थी। पुस्तक में संघ के स्वयंसेवकों के राष्ट्र प्रेम एवं मानवीय मूल्यों की रक्षा का सर्वत्र उल्लेख है। 14 अगस्त के दिन संघ के स्वयंसेवकों को जब पता चला कि श्रीनगर में डाकघर पर पाकिस्तानी झंडा लहरा रहा है तो उन्होंने अधिकारियों से पूछा कि पाकिस्तान का झंडा किसने लगाया। अधिकारियों ने जवाब दिया कि श्रीनगर तो सियालकोट सर्कल में आता है, इसलिए यहाँ पाकिस्तानी झंडा लगाया गया है। जब इस बात की जानकारी श्री बलराज मधोक को हुई तो उन्होंने फौरन बड़ी मात्रा में तिरंगे झंडे तैयार कराए और संघ के दफ्तर से स्वयंसेवकों के साथ वहां डाकघरों पर पहुंचे और पाकिस्तानी झंडा उतारकर तिरंगा फहराने का काम किया। अगले दिन 15 अगस्त था। उस दिन संघ के स्वयंसेवकों ने सभी मोहल्लों में तिरंगा फहराने का काम किया। विभाजन के बाद पूंछ को चारों तरफ से पाकिस्तानी सेना ने घेर रखा था। ऐसे में कुमाऊं रेजिमेंट के ब्रिगेडियर प्रीतम सिंह वहां पहुंचे और उन्होंने पूरे शहर की स्थिति का जायजा लेने के बाद निश्चय किया कि पाकिस्तानियों को वायुसेना की मदद से खदेड़ दिया जाएगा। मगर समस्या भारी थी कि पूंछ में हवाई जहाज कैसे उतरेंगे, वहां कोई हवाई पट्टी नहीं थी। इसी बीच संघ के जिला प्रमुख अमृत सागर जी ने उनसे कहा कि हमारे स्वयंसेवक मिलकर हवाई पट्टी का निर्माण करेंगे। देखते ही देखते हजूरी बाग में एक बड़ी जगह को रातों रात समतल कर दिया गया। कई सरकारी मकानों को गिराकर वहां बहत्तर घंटों में हवाई पट्टे का निर्माण कर दिया गया। बेहद कम वक्त में बहुत मुश्किल जगह हवाई पट्टी बनकर तैयार हो गई। मगर जब सेना का पहला डेकोटा विमान लेकर मेहरा सिंह वहां पहुंचे तो सारा वातावरण भारत माता की जय के नारों से गूंज उठा। उसके बाद उस हवाई पट्टी पर रोज 35 विमान उतरने और उड़ान भरने लगे। भारतीय सेना के बल को देखकर पाकिस्तानी सेना सिर पर पांव रखकर रातों रात वहां से भाग खड़ी हुई। संघ के स्वयंसेवकों के इस साहस से चालीस हजार लोगों की जान बच गई। ज्योति जला निज प्राण की पुस्तक विस्थापकों की करुण गाथाओं से भरी हुई है। हर मोर्चे पर संघ के स्वयंसेवकों ने अपने प्राणों को हथेली पर लेकर विस्थापितों की मदद की थी। विस्थापन के वक्त संघ के सेवा कार्य, सहयोग, देशभक्ति और साहस की हजारों कहानियों का उल्लेख इस पुस्तक में किया गया है। स्वयंसेवकों ने सेना के साथ ही प्रशासन और राजनीतिक दलों के नेताओं तक के साथ निष्ठा के साथ सहयोग किया और दिन रात सेवा के लिए तत्पर रहे। लीगी गुंडों पर दिल्ली, हैदराबाद और श्रीनगर में लगाम कसने का काम किया, उन्हें मुंहतोड़ जवाब दिया संघ के स्वयंसेवकों ने। ज्योति जला निज प्राण की पुस्तक में भारत के विभाजन के बाद के अलग अलग प्रांतों में संघ के स्वयंसेवकों द्वारा किए गए महत्वपूर्ण कार्यों का उल्लेख है। विभाजन की त्रासदी का हिंदुओं पर कितना गहरा असर पड़ा और मुस्लिम लीगी गुंडों ने किस तरह से कत्लेआम और लूटपाट को अंजाम दिया, इन घटनाओं का प्रामाणिकता के साथ उल्लेख किया गया है। यह पुस्तक विभाजन की भयावह पीड़ा का वर्णन करती है। कांग्रेस की स्वार्थी राजनीति से कैसे देश के हिंदुओं, हिंसा और लूटपाट का सामना करना पड़ा, इस पुस्तक के हर अध्याय में इन सभी तथ्यों का उल्लेख किया गया है। सबसे दुखद बात तो यह है कि मुस्लिम लीग अथवा किसी भी मुसलमान के मन में विभाजन की त्रासदी का अपराध बोध और पछतावा पैदा नहीं हुआ। यह पुस्तक सभी राष्ट्रवादी भारतीयों को एक बार जरूर पढ़नी चाहिए। ज्योति जला निज प्राण की पुस्तक भारत के विभाजन की विभीषिका के बीच राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के निष्ठावान कार्यकर्ताओं के त्याग और साहस की गौरव गाथा है। विभाजन के दौरान किस तरह की पीड़ा लाखों हिंदुओं को उठानी पड़ी, इसका बड़ी मार्मिकता के साथ पुस्तक में उल्लेख मिलता है। सभी राष्ट्रीय सोच रखने वालों को एक बार यह पुस्तक अवश्य पढ़नी चाहिए। इस पुस्तक का मूल्य दो सौ चालीस रुपये है, जो इसकी पृष्ठ संख्या 600 के मुकाबले बेहद कम है। आप एक बार यह पुस्तक अवश्य पढ़ें। इस पुस्तक को खरीदने या इसके बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए आप जयवीर सिंह जी से संपर्क कर सकते हैं। ईमेल आईडी है Sahitya Darpan Prabhat at Gmail dot com. Mobile और व्हाट्सएप नंबर है नौ छः पाँच शून्य शून्य तीन तीन चार तीन तीन।